नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमारे फ्रीजर में ऑयल काफ़ी मात्रा में चला गया है, इस बात का हमें कैसे पता चलेगा। एक दोस्त ने ये सवाल किया था और इसी को हम आज इस वीडियो के माध्यम से जानने की कोशिश करेंगे। अभी आप जो देख रहे हैं ये एक प्रोसेस है फ्रीजर को फ्लैश करवाने का। कोशिश कीजिए कि ड्राई नाइट्रोजन के द्वारा ही इस प्रोसेस को पूरा करें, नहीं तो किसी अन्य कंप्रेसर के द्वारा इस प्रोसेस को पूरा करें। सिस्टम के कंप्रेसर के साथ फ्लैशिंग ना करवाएं, नहीं तो आपका कंप्रेसर जल्दी ख़राब हो जाएगा और ऑयल तो आप निकाल लेंगे, लेकिन आपका जो कंप्रेसर का ऑयल है वो दूषित हो जाएगा हमारे बाहर के मॉइस्चर या नमी से। तो ऐसा ना करें। पता कैसे चलेगा कि फ्रीजर में ऑयल जा चुका है? फ्रीजर में आधे भाग में कूलिंग हो रही हो या फिर हाथ पूरी तरह से फ्रिज के साथ ना चिपक रहा हो, बर्फ़ ना जम रही हो, तो एक कारण ऑयल का ज़्यादा होना भी हो सकता है। लेकिन इसके साथ साथ इसके साउंड को सुनने की कोशिश कीजिए। मैं अभी आपको एक क्लिप दिखा रहा हूँ, उसके साउंड को सुनिएगा और अगर आपके फ्रिज से ऐसा साउंड आ रहा है तो आपके फ्रीजर में ऑयल की मात्रा ज़्यादा हो सकती है। आपने सुना, ये एक्यूमुलेटर है और इस टाइम इस एक्यूमुलेटर में काफ़ी ऑयल भरा हुआ है और उसी की वो आवाज़ आप सुन पा रहे हैं। ये आवाज़ अगर आपके फ्रिज से आना शुरू हो जाती है तो समझ लीजिए कि तेल की मात्रा ज़्यादा हो चुकी है, इसलिए उसमें से हमें तेल निकालना होगा और दोबारा से इसमें गैस को चार्ज करना होगा। तेल चढ़ता कैसे है दोस्तों? तेल चढ़ता है हमारी गलतियों की वजह से, गलत इंस्टॉलेशन की वजह से। हम जब नया उपकरण लेकर आते हैं तो हम उसे या तो रसोई घर में लगा देते हैं, जिससे वहाँ के आसपास का तापमान काफ़ी उच्च होता है, जिससे कि रेफ्रिजरेंट के साथ ऑयल की मात्रा ज़्यादा जाना शुरू हो जाती है। वैसे रेफ्रिजरेंट के साथ ऑयल भी दौड़ता है, लेकिन वो वापस सिस्टम में आ जाता है। लेकिन अगर ऑयल दूषित हो जाता है या फिर आप उसमें एंटीचोक का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं तो उसकी जो विस्कोसिटी है ऑयल की, जो, जो गाढ़ापन है वो कम हो जाता है और ऑयल की काफ़ी मात्रा रेफ्रिजरेंट के साथ जाना शुरू हो जाती है और वहाँ ठंडे तापमान के संपर्क में आने के बाद ऑयल फ्रीजर में रुक जाता है। इसलिए ऐसा ना करें और ऑयल को इस प्रोसेस से बाहर निकालें। इस प्रकार आप जान सकते हैं कि हमारे फ्रिज में ऑयल है या नहीं। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा। चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।